नमस्कार, आप देख रहे हैं JK24x7 का सोशल मीडिया पेज। मैं हूं आपके साथ राजेश कुमार। दरअसल भारत में सुखोई 30 और F 16 की डॉग फाइट होने वाली है। आप दोनों विमानों को आसमान में आपस में डॉग फाइट करते हुए देख पाएंगे। आप देख पाएंगे कि किस प्रकार से सुखोई 30 और F 16 अपनी ताकत एक दूसरे को दिखा रहे हैं। दरअसल ये मौका होगा जब दोनों देशों की वायुसेना 10 अप्रैल से वायु सैनिक अभ्यास करेगी और कहा जा रहा है कि पहली बार ऐसा होगा कि सुखोई और F 16 आमने सामने होंगे और भारत की तरफ से राफेल और तेजस भी इस अभ्यास का हिस्सा हो सकता है। तो सुखोई 30 भारत का वो विमान जो अहम भूमिका निभाता है भारत के किसी भी ऑपरेशन में। वे F 16 इस लिहाज से लाजमी हो जाता है क्योंकि अमेरिका का विमान तो ये है, लेकिन पाकिस्तान इसका इस्तेमाल करता है। आपको याद होगा बालाकोट एयर स्ट्राइक और उसके बाद अभिनंदन, विंग कमांडर अभिनंदन, जिन्होंने अपने मिग 21 से F 16 को मार गिराया था। तो आज <coughs> दोनों के बीच में एक कंपैरिजन आपको दिखाता हूं कि कौन सा विमान कितना ताकतवर है। <coughs> देखिए, अमेरिका का F 16 Boeing company बनाती है, भारत का सुखोई 30 सुखोई मार्क वन को HAL बनाती है, यानी कि अब यह हिंदुस्तान में बनता है। अमेरिका का F 16 चौदह हजार तीन सौ उन्यासी किलोग्राम का इसका कुल वजन है और सुखोई 30 की बात करें तो 18,400 किलो का वजन है। और, अ, इंजन की बात करें तो after burning turbofan engine F 16 में लगा है, सुखोई 30 में आफ्टर बर्निंग टर्बोफैन इंजन इसमें भी लगा है। अधिकतम गति की बात करें तो F 16 की 2656 किलोमीटर पर आवर है, सुखोई 30 की 2120 किलोमीटर पर आवर है। अगर कॉम्बैट रेंज की बात करें तो F 16 की 1272, सुखोई की 3000 किलोमीटर। उड़ान की बात करें तो 60,000 फीट की ऊंचाई तक F 16 जा सकता है। सुखोई 30 की बात करें तो 70,000 फीट तक यह विमान हाइट में जा सकता है।
अमेरिका का F sixteen payload की बात करें तो 10,400 किलोग्राम के हथियार ले जा सकता है। भारत के सुखोई की बात करें तो 8,130 किलोग्राम के हथियार ले जाने में सक्षम है। दरअसल F sixteen अमेरिका के लिहाज से बहुत खास विमान है। नाटो के बहुत सारे देश जो हैं इसका इस्तेमाल करते हैं और जो सुखोई 30 है ये रूस में बना हुआ विमान है और बहुत सारे देश इसका भी इस्तेमाल करते हैं। खासकर भारत के जंगी बेड़े का ये प्रमुख हथियार है और रूस का भी। और अब पहली बार ऐसा होने वाला है कि दोनों भारत के आसमान में डॉग फाइट करते हुए नजर आएंगे और एक दूसरे को अपनी ताकत, अपने करतब दिखाते हुए नजर आएंगे जब भारत और अमेरिका की वायुसेना भारत में ही एक्सरसाइज करेगी। F sixteen जैसा मैंने आपको कहा इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है इसको जांचना और परखना, क्योंकि ये पाकिस्तान के जंगी बेड़े का भी सबसे प्रमुख हथियार है। और अब ये भारत आ रहा है तो भारत के पायलट भी अच्छे से इसको जान पाएंगे, समझ पाएंगे और जब जरूरत पड़ी तो पाकिस्तान के एक और F sixteen को बड़े आराम से मार गिराएंगे। तो वीडियो आपको कैसा लगा, ये छोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।